नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में यूपी पुलिस एग्जाम अठारह फरवरी दो हज़ार चौबीस शिफ्ट सेकंड का पेपर सॉल्व करेंगे। आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए और सभी प्रश्नों को अच्छे से मिलाइए और लास्ट में आप लोग अपना स्कोर बताइए, डेढ़ सौ प्रश्नों में आपका कितना स्कोर सही होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है दोस्तों, मामूली चीजों का देवता, the god of small things, निम्नलिखित में से किस प्रसिद्ध लेखक द्वारा लिखा गया उपन्यास है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, अरुंधति राय। दूसरा प्रश्न है, भारत के संविधान के अनुच्छेद चौसठ और नवासी एक के तहत निम्नलिखित में से कौन सा कौन राज्यसभा का पदेन सभापति है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, उपराष्ट्रपति। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा दिन भारत में राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है? यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, बारह जनवरी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल सिरके में मौजूद होता है? यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, सिट्रिक अम्ल। नेक्स्ट है, हम्पी नृत्य उत्सव निम्नलिखित में से किस राज्य का उत्सव है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, कर्नाटक। निम्नलिखित में से किस मंत्रालय के पास जनसंचार के विभिन्न माध्यमों और प्रिंट मीडिया के विनियमन के माध्यम से सरकारी नीतियों, योजनाओं और कार्यक्रमों के बारे में जानकारी प्रसारित करने की जिम्मेदारी है? जानकारी प्रसारित करने की जिम्मेदारी है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, सूचना और प्रसारण मंत्रालय। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय विषाणु विज्ञान संस्थान निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, पुणे। भारत में बाल संरक्षण और कल्याण के लिए आपातकालीन टोल फ्री हेल्पलाइन नंबर क्या है? यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, one zero nine eight. Next है, निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश राज्य में सर्वोच्च रैंकिंग वाले पुलिस अधिकारी हैं? यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, डी जी पी, पुलिस महानिदेशक। नेक्स्ट है, सरकार का वह खाता जो केवल चालू वित्तीय वर्ष से संबंधित है इसमें शामिल है। देखिए दोस्तों, इसमें राजस्व बजट शामिल है। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। मथुरा के पास मठ के एक मंदिर में किन शासकों की विशाल मूर्तियां प्रतिष्ठापित पाई गई हैं?
देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, कुषाण। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस वायसराय ने ब्रिटिश शासन के दौरान बंगाल का विभाजन किया था? तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, लॉर्ड कर्जन। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, व्यावसायिक उपयोग के लिए सब्जियां, फूल और फल उगाना निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, हार्टिकल्चर। ठीक है, डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से भारत के किस बंदरगाह को अरब सागर की रानी के नाम से भी जाना जाता है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, कोच्चि। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। वर्ष दो हज़ार ग्यारह में भारत में जनगणना कार्य कितने चरणों में किया गया था? तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, दो चरणों में किया गया था। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। मोगाओ गुफाएं, जिन्हें हजारों बुद्धों की गुफाएं भी कहा जाता है, निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है चीन। डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में कुंभ मेला का उत्सव किन नदियों के संगम पर मनाया जाता है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, गंगा, यमुना और पौराणिक सरस्वती। ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। उत्तर प्रदेश वित्तीय निगम निम्नलिखित में से किसके विकास के लिए वित्तीय सहायता प्रदान करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, उद्योग। उत्तर प्रदेश का दुधवा राष्ट्रीय उद्यान निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, लखीमपुर खीरी। नेक्स्ट है, दो हज़ार छह में संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार आयोग का नामकरण बदल दिया गया और इसका नाम बदलकर निम्नलिखित में से क्या कर दिया गया? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, मानवाधिकार परिषद। ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, एन आई ए का पूर्ण रूप दीजिए। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, national investigation agency. D option आपका राइट हो जाएगा। इजराइल हमास संघर्ष क्षेत्र से भारतीय नागरिकों को निकालने के लिए भारत द्वारा शुरू किए गए ऑपरेशन का नाम निम्नलिखित में से कौन सा है? निम्नलिखित में से कौन सा है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, ऑपरेशन अजय। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। हाल ही में अक्टूबर दो हज़ार तेईस में भारत और किस पड़ोसी देश ने आर्थिक और प्रौद्योगिकी सहयोग समझौते की बातचीत फिर से शुरू की है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, श्रीलंका। डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में प्रधानमंत्री ने लक्षद्वीप द्वीप समूह सबमरीन ऑप्टिकल फाइबर कनेक्शन परियोजना की शुरुआत करके लक्षद्वीप में धीमी इंटरनेट गति की चुनौती को दूर करने का संकल्प लिया था, जिसकी घोषणा दो हज़ार बीस में लाल किले में स्वतंत्रता दिवस के भाषण के दौरान की गई थी? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है कोच्चि। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे, सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए। नेक्स्ट है दोस्तों, उत्तर प्रदेश के कौशाम्बी जिले के कौशाम्बी ब्लॉक ने नीति आयोग की ए बी पी की पहली डेल्टा रैंकिंग में कौन सा स्थान हासिल किया है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, द्वितीय। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। हाल ही में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने अयोध्या में नवनिर्मित हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है। इस नवनिर्मित हवाई अड्डे का नाम बताइए। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, ब्रिक्स दो हज़ार चौबीस के लिए किस देश की अध्यक्षता एक जनवरी दो हज़ार चौबीस से प्रारंभ हो गई है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, रूस। यहाँ पर बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। वर्ष दो हज़ार सोलह में नोटबंदी के दौरान आर बी आई के गवर्नर कौन थे? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, डॉक्टर उर्जित पटेल थे। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में ऑनलाइन वित्तीय धोखाधड़ी की रिपोर्ट करने हेतु व्यक्तियों के लिए साइबर क्राइम हेल्पलाइन नंबर पर शिकायत करने की समय सीमा क्या है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, चौबीस घंटे के भीतर। चौबीस घंटे के भीतर बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। केंद्रीय और राज्य करों के जटिल जाल की जगह जी एस टी कानून किस वर्ष लागू किया गया था? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, दो हज़ार सत्रह। ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस क्रिकेटर ने खेलों में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए वर्ष दो हज़ार तेईस का अर्जुन पुरस्कार जीता है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है मोहम्मद शमी। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। क्यात निम्नलिखित में से किस देश की आधिकारिक मुद्रा है? यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, म्यांमार। म्यांमार की आधिकारिक मुद्रा क्यात है। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। भारत में राष्ट्रीय बालिका दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, चौबीस जनवरी को। ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। हिंदी भाषा की सबसे लोकप्रिय रचनाओं में से एक मधुशाला के लेखक कौन हैं? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, हरिवंश राय बच्चन। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, चौंतीस प्रश्न आपका हो गया। नेक्स्ट है, मोबाइल एप्लीकेशन एम पासपोर्ट सेवा भारत के निम्नलिखित में से किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च की गई है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, विदेश मंत्रालय। सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा, विदेश मंत्रालय।
नेक्स्ट है, चंद्रयान थ्री के रोवर का नाम क्या है? देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, प्रज्ञान। नेक्स्ट है, हाल ही में प्रधानमंत्री ने उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्वर्वेद महामंदिर का उद्घाटन किया है? यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, वाराणसी। निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सर्वोच्च सैन्य पुरस्कार है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, परमवीर चक्र। नेक्स्ट है दोस्तों, सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए। निम्नलिखित में से तत्सम तद्भव का कौन सा युग्म गलत है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका डी ऑप्शन भित्ति और भय ये गलत है, डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से सेठ शब्द का तत्सम शब्द कौन सा है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, श्रेष्ठी। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से सरस्वती शब्द का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, कामनी। घूमने फिरने वाला साधु वाक्यांश के लिए एक शब्द निम्नलिखित में से कौन सा है? देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, परिव्राजक। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। श्रुतिसम भिन्नार्थक शब्द युग्म नियत नियत के सही अर्थभेद का चयन कीजिए। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, निश्चित और इरादा। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस वाक्य में मुहावरे संबंधी अशुद्धि है? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, पुलिस को देखते ही रमेश के चेहरे पर हवाइयां दौड़ने लगी। डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस विकल्प में सभी शब्द स्त्रीलिंग है? देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, समाधि और दीमक। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। गुरु शब्द का बहुवचन शब्द क्या होगा? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, गुरुजन। क्या हो जाएगा? गुरुजन। डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस वाक्य में अपादान कारक है? देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, मेज से पुस्तक गिरी। डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। स्वर्णिम शब्द में कौन सा प्रत्यय है? देखिए दोस्तों इसमें इम प्रत्यय है, यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। संग्राम शब्द में मूल शब्द और उपसर्ग कौन सा है? देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा समधन ग्राम। सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा अव्ययीभाव समास का उदाहरण है? देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, भरपूर। भरपूर अव्ययीभाव समास का उदाहरण है, यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, तू, तुम, तेरा आदि हिंदी में कौन से पुरुषवाचक सर्वनाम हैं? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। लघुत्सव शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? लघुत्सव शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, लघुधन उत्सव बराबर लघुत्सव। ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। कौन सा विराम चिन्ह दो पृथक सत्ताओं या दो शब्दों को जोड़ता है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, योजक चिन्ह। योजक चिन्ह, बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, दिनेश रोज चार लीटर दूध पीता है, इस वाक्य में चार लीटर किस प्रकार का विशेषण है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, परिमाणवाचक विशेषण। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। बाजार से आकर गीता खाना पकाएगी, इस वाक्य में आकर किस क्रिया का उदाहरण है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, पूर्वकालिक क्रिया। ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा, पूर्वकालिक क्रिया। नेक्स्ट है, पिताजी तीर्थ यात्रा पर जाएंगे, यह वाक्य किस काल का है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, सामान्य भविष्यत काल। ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। पिताजी तीर्थ यात्रा पर जाएंगे, यह वाक्य सामान्य भविष्यत काल का है। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, मुझसे पत्र लिखा गया, वाक्य में कौन सा वाच्य होगा? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, कर्मवाच्य। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा, कर्मवाच्य। घाव पर नमक छिड़कना मुहावरे का अर्थ बताइए। यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, दुखी को अधिक दुखी करना। डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। मूक का विलोम शब्द क्या होगा? यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, वाचाल। क्या होगा? वाचाल होगा। डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। बेकार से बेगार भली लोकोक्ति का अर्थ निम्न में से कौन सा है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, निकम्मा बैठने से कुछ करना अच्छा है। अद्भुत रस का अस्थायी भाव कौन सा है? यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, विस्मय। क्या होता है? विस्मय। अर्धसम मात्रिक का छंद है। अर्धसम मात्रिक का छंद है। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, दोहा। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। राम कृपा भव निशा सिरानी में कौन सा अलंकार है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, रूपक अलंकार। अंक का अनेकार्थक शब्द निम्नलिखित में से किस विकल्प में है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, संख्या। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, यहाँ पर दोस्तों गद्यांश दिया गया है, गद्यांश पर आधारित प्रश्न यहाँ से देखेंगे। आप लोग सभी प्रश्न अच्छे से मिलाते हुए चलिए। एक उपयुक्त शीर्षक दीजिए। देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, प्रसन्नता एक वरदान। नेक्स्ट है, हंसी भीतरी आनंद का बाहरी चिन्ह है, आशय स्पष्ट कीजिए। देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, हंसी का आनंद अंदर और बाहर दोनों जगह प्रकट होता है। डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। आनंद को प्रबल इंजन क्यों कहा गया है? यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, वह जीवन से शोक और दुख दूर करता है। डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, प्रफुल्लित शब्द में कौन सा उपसर्ग है? देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, प्रा उपसर्ग है। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, सुयोग्य वैद्य रोगी के लिए क्या करता है? देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, आशा और उल्लासमय वचनों द्वारा कानों को आनंदित करता है। सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। काम सूत्र निम्नलिखित में से किसकी रचना है? देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, वात्स्यायन। सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से संत कबीर की कृति कौन सी है? यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, बीजक। संत कबीर की कृति कौन सी है? बीजक है। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। मैथिली भाषा के प्रसिद्ध कवि कौन हैं? मैथिली भाषा के प्रसिद्ध कवि कौन हैं? यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, विद्यापति। निम्न शब्दों में से कौन सा शब्द क्रिया विशेषण है? देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, धीरे धीरे। निम्नलिखित में से कृष्ण शब्द का पर्यायवाची कौन सा है? देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, मुरारी। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। श्रुतिसम भिन्नार्थक शब्द पानी और पाणी का अर्थ निम्नलिखित में से कौन सा है? देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, जल और हाथ। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। जो सदा दूसरों पर संदेह करता है, इस वाक्यांश के लिए सही शब्द निम्नलिखित में से कौन सा है? यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, संकालु। डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। जब सात की घात सात को चार से विभाजित किया जाए तो शेषफल ज्ञात कीजिए। देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, तीन। यहाँ पर आपका तीन राइट आंसर हो जाएगा। सरल करें, पंद्रह प्लस इक्कीस गुणे ब्रैकेट में रूट के अंदर नौ माइनस दो प्लस पाँच ब्रैकेट बंद भागे दो।
इसको सरल करना है। देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन सेवेंटी एट। यहाँ पर आपका सेवेंटी एट राइट हो जाएगा। देखिए दोस्तों अभी आप लोग केवल प्रश्न और उत्तर मिलाते हुए चलिए, बाद में आपको इसका डिटेल्ड वीडियो दिया जाएगा। अभी केवल आप लोग प्रश्न और उत्तर को मिलाते हुए चलिए। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा सेवेंटी एट। मूल्यांकन करें, इकतीस दशमलव जीरो जीरो चार माइनस चार दशमलव नौ आठ प्लस जीरो दशमलव सात जीरो तीन चार माइनस सात दशमलव छः प्लस जीरो दशमलव तीन माइनस दो। देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा सत्रह दशमलव चार दो सात चार। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, दो संख्याओं का एच सी एफ ग्यारह है और उनका एल सी एम छह सौ नौ है। यदि एक संख्या सतहत्तर है तो दूसरी संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा सत्तासी, सत्तासी, सत्तासी आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा बी ऑप्शन। नेक्स्ट है, एक धनराशि को अभय, बीना, चंदन और दिव्या के बीच पांच अनुपाते दो अनुपाते चार अनुपाते तीन के अनुपात में वितरित किया जाना है। यदि चंदन को दिव्या से पाँच सौ रुपये अधिक प्राप्त होते हैं तो बीना का हिस्सा कितना है? देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा एक हजार रुपये। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, गेहूं की कीमत में छह सही एक बटा चार प्रतिशत की कमी के कारण एक आदमी एक सौ पैंतीस रुपये में एक किलो अधिक खरीद पाता है। प्रति किलोग्राम गेहूं की मूल दर ज्ञात कीजिए। देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा आठ दशमलव पाँच, बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक विक्रेता ने दस रुपए में छह केले खरीदे और उन्हें छह रुपए में चार के हिसाब से बेच दिया, उसका लाभ या हानि प्रतिशत ज्ञात कीजिए। देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा दस प्रतिशत की हानि। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। कौन सी वार्षिक किस्त बारह प्रतिशत साधारण ब्याज पर तीन वर्षों में देय बारह सौ साठ रुपए का कर्ज उतार देगी? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा तीन सौ पचहत्तर रुपए, तीन सौ पचहत्तर रुपए यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, मनन ने एक व्यवसाय में छिहत्तर हजार रुपए का निवेश किया। कुछ महीनों बाद विवेक सत्तावन हजार रुपए के साथ उसके साथ जुड़ गया। वर्ष के अंत में कुल लाभ उनके बीच दो अनुपाते एक के अनुपात में विभाजित किया गया। विवेक कितने महीने बाद व्यवसाय से जुड़ा? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा चार, बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा।
मोहन ने सत्रहवीं पारी में सत्तानवे रन बनाए और इस तरह उसका औसत तीन बढ़ गया। सत्रहवीं पारी के बाद उसका औसत ज्ञात कीजिए। देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा उनचास, यहाँ पर उनचास आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, तीस आदमी एक काम को सोलह दिनों में पूरा कर सकते हैं। उनके काम शुरू करने के छह दिन बाद पंद्रह और आदमी उनके साथ जुड़ गए। अब उन्हें शेष कार्य पूरा करने में कितने दिन लगेंगे? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा बीस बटा तीन दिन, बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, नौ बारह पंद्रह अठारह सत्तासी के बीच कितने पद हैं? देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा पच्चीस, ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, दो वर्गों के परिमाप बावन सेंटीमीटर और बीस सेंटीमीटर हैं। तीसरे वर्ग का परिमाप ज्ञात कीजिए जिसका क्षेत्रफल इन दोनों वर्गों के क्षेत्रफलों के अंतर के बराबर है। देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा अड़तालीस सेंटीमीटर, डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। एक आदमी नौ किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलते हुए एक पुल को पंद्रह मिनट में पार करता है। पुल की लंबाई है, देखिए दोस्तों पुल की लंबाई यहाँ पर बाईस सौ पचास है, यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा बाईस सौ पचास मीटर, यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, तालिका पर आधारित यहाँ पर प्रश्न पूछा गया है, जनवरी से अप्रैल तक कंपनी यस द्वारा बेचे गए उत्पादों की संख्या में लगभग कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा चौसठ दशमलव सात एक प्रतिशत, यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, मार्च अप्रैल और मई में मिलाकर कंपनी टी द्वारा बेचे गए उत्पादों की कुल संख्या में से बत्तीस प्रतिशत माइल्ड स्टील से बने थे। मार्च अप्रैल और मई में मिलाकर कंपनी टी द्वारा बेचे गए माइल्ड स्टील उत्पादों की कुल संख्या कितनी थी? तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा एक सौ चौवालीस, यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। फरवरी में कंपनी पी, एस और टी द्वारा बेचे गए उत्पादों की औसत संख्या क्या है? देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा एक सौ अट्ठारह, सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। मार्च में कंपनी पी और आर द्वारा बेचे गए उत्पादों की कुल संख्या का अप्रैल में उन्हीं कंपनियों द्वारा बेचे गए उत्पादों की कुल संख्या से अनुपात क्या है? देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा उनसठ अनुपाते अस्सी, डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। जनवरी और मई में मिलाकर कंपनी क्यू द्वारा बेचे गए उत्पादों की कुल संख्या और समान महीनों में मिलाकर कंपनी are द्वारा बेचे गए उत्पादों की कुल संख्या के बीच कितना अंतर है? देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा पचासी। नेक्स्ट है, वह वेन आरेख चुने जो निम्न के बीच संबंध को सबसे अच्छी तरह से समझाता है समझाता है। लड़के, एथलीट, छात्र। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। आप लोग इसे मिला लीजिए, यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, आरेख का अध्ययन करें और उन लोगों की पहचान करें जो केवल एक भाषा बोल सकते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, C plus A plus B, C option आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, यदि माइनस का अर्थ भाग है, प्लस का अर्थ गुणा, भाग का अर्थ घटाओ और गुणे का अर्थ जोड़ है तो छह भागे बीस गुणे बारह प्लस सात माइनस एक का मान क्या होगा? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा सत्तर, यहाँ पर आपका सत्तर राइट आंसर हो जाएगा। चार विकल्पों में से दी गई आकृति एक्स की सही दर्पण छवि चुने। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, तीसरा सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। निम्नलिखित प्रश्न में एक शब्द दिया गया है, उसके बाद चार शब्द दिए गए हैं, जिनमें से एक दिए गए शब्द के अक्षरों का उपयोग करके बनाया जा सकता है, वह शब्द ढूंढे। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है B option E M I N E N T, यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, अक्षरों का कौन सा समूह दी गई अक्षर श्रृंखला में रिक्त स्थानों पर क्रमिक रूप से रखे जाने पर इसे पूरा करेगा? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, M P O M O N P, C option आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, दिए गए विकल्पों में से वह सही विकल्प चुने जो श्रृंखला को पूरा करेगा। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा पैंतीस दशमलव पाँच, यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा पैंतीस दशमलव पाँच। नेक्स्ट है, नीचे दिए गए प्रश्न में एक शब्द युग्म दिया गया है, उसके बाद विकल्प के रूप में चार शब्द युग्म दिए गए हैं। आपको वह युग्म चुनना है जिसमें शब्दों के मध्य समान संबंध हो। यहाँ पर है दोस्तों स्वधर्म त्यागी और धर्म। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा देशद्रोही और देश। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, देशद्रोही और देश। नेक्स्ट है दोस्तों, यहाँ पर दोस्तों क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या भरा जाएगा, क्या आएगा? T H F D E V J H F G में जो संबंध है वही संबंध B O U R N और किसमें हो सकता है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा D option D Q W T P, यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा।
निम्नलिखित आकृति में कितने त्रिभुज हैं? देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, अट्ठाईस त्रिभुज हैं। सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक व्यक्ति घर से पूर्व की ओर दस किलोमीटर चलता है, फिर दाएं मुड़ता है और छह किलोमीटर चलता है, फिर दाएं मुड़ता है और पंद्रह किलोमीटर चलता है, फिर दाएं मुड़ता है और छह किलोमीटर चलता है, फिर बाएं मुड़ता है और एक किलोमीटर चलता है। वह व्यक्ति अपने घर से कितनी दूरी पर है? देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, छह किलोमीटर। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। यहाँ पर कथन दिया गया है, रात के समय पेड़ के नीचे नहीं सोना चाहिए। धारणाएं हैं, गिरती हुई पत्तियां हमारे कपड़े खराब कर सकती हैं। पेड़ रात में कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं जो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, केवल धारणा दो अंतर्निहित है। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, यहाँ पर दोस्तों फिर से कथन दिया गया है, क्या सभी स्कूल शिक्षकों को निजी ट्यूशन देने से रोक दिया जाना चाहिए? तर्क है नहीं, जरूरतमंद छात्र इन शिक्षकों की विशेषज्ञता से वंचित रह जाएंगे। हाँ, यह उन बेरोजगार पढ़े लिखे लोगों के साथ अन्याय है जो ट्यूशन पढ़ाकर अपना जीवन यापन कर सकते हैं। हाँ, तभी स्कूल में शिक्षण की गुणवत्ता में सुधार होगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, केवल तीन यहाँ पर मजबूत है। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, केवल तीन यहाँ पर मजबूत है। नेक्स्ट है दोस्तों एक सौ आठ प्रश्न आपका यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, रमन ने पंचायत प्रधान से एक अनुशंसा पत्र प्राप्त कर लिया है। उनके पास सात एकड़ कृषि योग्य भूमि है और वह आठ लाख रुपए की समपार्श्विक दे सकते हैं। उनका जन्म चार जुलाई उन्नीस सौ पचपन को हुआ था। उन पर बैंक का कोई बकाया कर्ज नहीं है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, अग्रिम नहीं प्रदान किया जाएगा। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, दिग्विजय का जन्म आठ नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को हुआ था। उन्होंने पंचायत प्रधान से एक अनुशंसा पत्र प्राप्त किया है। उनके पास भूमि के प्रत्येक टुकड़े में दो फसलों वाली चार एकड़ कृषि योग्य भूमि है। वह समपार्श्विक के रूप में आठ लाख रुपए गिरवी रख सकते हैं। उन पर बैंक का कोई बकाया कर्ज नहीं है। देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, मामला बैंक के महाप्रबंधक को भेजा जाएगा। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट देखेंगे, एक सौ दस प्रश्न आपका हो गया है। विनोद राय का जन्म तीन फरवरी उन्नीस सौ छप्पन को हुआ था। उनके पास छह एकड़ कृषि योग्य भूमि है। उन्होंने पंचायत प्रधान द्वारा जारी किया गया एक अनुशंसा पत्र सौंपा है। वह दस लाख रुपए से अधिक की संपार्श्विक गिरवी रख सकते हैं। उन पर बैंक का कोई बकाया कर्ज नहीं है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, अग्रिम प्रदान किया जाएगा। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, दिनेश सिंह का जन्म पाँच जून उन्नीस सौ सत्तावन को हुआ था। उन्होंने पंचायत प्रधान से एक अनुशंसा पत्र प्राप्त किया है। उनके पास नौ एकड़ कृषि योग्य भूमि है और वह उनकी छह लाख रुपए की सावधि जमा के अतिरिक्त आठ लाख की संपार्श्विक गिरवी रख सकते हैं। उन पर चार लाख का बकाया कर्ज है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, मामला बैंक के महाप्रबंधक को भेजा जाएगा। सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, अभिषेक राठी के पास छह एकड़ कृषि योग्य भूमि है। उन्होंने पंचायत प्रधान से अनुशंसा पत्र प्राप्त किया है। उन पर बैंक का कोई बकाया कर्ज नहीं है। वह अपनी पूरी भूमि पर दो फसलें उगाते हैं। वह छह लाख रुपए से अधिक संपार्श्विक प्रदान कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, डेटा अपर्याप्त है। डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, आप एक पुलिस अधिकारी के रूप में तैनात हैं। आप एक दस वर्षीय बच्चे को एक व्यस्त चौराहे पर भीख मांगते हुए देखते हैं। भारत के किशोर न्याय कानूनों के अनुसार आपको, देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, उसे सरकारी किशोर आश्रय गृह में ले जाना चाहिए। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, आप एक पुलिस अधिकारी के रूप में तैनात हैं। एक कॉलेज परिसर में छात्र राजनीतिक समूहों के बीच हिंसक झड़पें शुरू हो गई। प्रभारी अधिकारी के रूप में आपको, देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, मध्यस्थता प्रयास में छात्र नेताओं को शामिल करना चाहिए। सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, आप एक पुलिस अधिकारी के रूप में तैनात हैं। धार्मिक रूप से संवेदनशील इलाके में दंगे भड़क उठते हैं, जिसके लिए अतिरिक्त बल की आवश्यकता होती है। आपको आपको हिंसक भीड़ को बलपूर्वक खदेड़ने के लिए आंसू गैस के गोले दागने चाहिए। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, आप एक पुलिस अधिकारी के रूप में तैनात हैं। अस्पतालों से नवजात शिशु की चोरी के और मामलों को रोकने के लिए आपको, देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, लेबर रूम में प्रवेश और निकास के आसपास सी सी टी वी फीड का विश्लेषण करना चाहिए। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट है, आप एक जांच अधिकारी हैं। दंगे के आरोपी एक राजनीतिक नेता ने पदोन्नति की पेशकश करते हुए आरोप वापस लेने का अनुरोध किया। आपको देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, प्रक्रियाओं के अनुसार निष्पक्ष जांच करनी चाहिए। नेक्स्ट है, आप एक महानगरीय शहर के एक पुलिस स्टेशन के वरिष्ठ प्रभारी निरीक्षक हैं। आप अपने क्षेत्र में कानून व्यवस्था बनाए रखने और अपराधों को रोकने के लिए कड़ी मेहनत कर रहे हैं। हालांकि कुछ प्रशासनिक कारणों से आपको ट्रैफिक पुलिस इकाई में स्थानांतरित कर दिया जाता है, जहां आपको यातायात प्रवाह का प्रबंधन करना और नियमों को लागू करना होता है। आपको लगता है कि यह आपके कौशल और अनुभव की बर्बादी है। आपको देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, नई भूमिका को अपनाना चाहिए और यातायात प्रबंधन के कौशल और चुनौतियों को सीखना चाहिए। डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, बम विस्फोट स्थल की जांच करते समय आपको नियतकालिक प्रस्फोटक के रूप में इस्तेमाल किया गया एक क्षतिग्रस्त मोबाइल फोन मिलता है। आपको देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, एंटी स्टैटिक दस्तानों का उपयोग करके हैंडलिंग से पहले मूल विस्फोट स्थिति की तस्वीर लेनी चाहिए। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, संगठित अपराधियों के खिलाफ एक उच्च जोखिम वाले ऑपरेशन के बीच में आपको पता चलता है कि आपके जीवन साथी को उन्नत चरण का कैंसर है। आपको देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, यह आशा करते हुए कि परिवार उपचार संभाल लेगा, मात्र ध्यान केंद्रित रखना चाहिए। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक पुलिस अधिकारी के रूप में आपको अल्पसंख्यक समुदाय के खिलाफ प्रोफाइलिंग पक्षपात का आरोप लगाते हुए विरोध का सामना करना पड़ता है। आपको आपको कार्यान्वयन अंतराल को समझने के लिए सामुदायिक चर्चाएं आयोजित करनी चाहिए। सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। एक पुलिस अधिकारी के रूप में आप घरेलू हिंसा से पीड़ित किसी महिला की शिकायत का जवाब देते हैं। आपको आपको एक महिला सेल प्रतिनिधि से प्रारंभिक चर्चा करानी चाहिए। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक पुलिस अधिकारी के रूप में मेरे द्वारा इन पेशे को चुनने का प्राथमिक कारण यह है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, देश की सेवा करने का अवसर। डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। एक पुलिस अधिकारी के रूप में आपको अपनी वर्दी पर रैंक का प्रतीक चिन्ह पहनना आवश्यक है। भारतीय पुलिस सेवा में उप निरीक्षक के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सही रैंक प्रतीक चिन्ह है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, दो सितारे। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा।
एक पुलिस अधिकारी के रूप में आप पर्याप्त चेतावनियों के बाद हिंसक भीड़ पर आंसू गैस का इस्तेमाल करते हैं। दिशा निर्देशों के अनुसार तितर वितर करने के बाद इनमें से कौन सी कार्रवाई गलत होगी? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, घटना स्थल पर बचे लोगों को गिरफ्तार करना। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। प्रश्न चिन्ह के स्थान पर उपयुक्त विकल्प खोजें। वनस्पति विज्ञान, पौधे, कीट विज्ञान, कीड़े। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित प्रश्न में कुछ शब्द दिए गए हैं, उनमें विषम को छोड़कर कुछ सामान्य विशेषताएं हैं, आपको इनमें से विषम को ढूंढना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, धारा। नेक्स्ट है, दिए गए विकल्पों में से वह सही विकल्प चुने जो श्रृंखला को पूरा करेगा। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, निन्यानवे। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। एक निश्चित कूट भाषा में जेब्रा को W B Y A J के रूप में कूटबद्ध किया जाता है, उसी कूट में टॉर्च को कैसे लिखा जाएगा? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, M H I T Y. यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, कबीर पूर्व से पश्चिम दिशा की ओर आठ किलोमीटर चलता है, फिर वह अपनी दाईं ओर मुड़ता है और दो किलोमीटर चलता है। वह फिर से अपनी दाईं ओर मुड़ता है और पांच किलोमीटर चलता है। वह अपने शुरुआती बिंदु से किस दिशा में है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, उत्तर पश्चिम दिशा। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। शीला रवि की भाभी है, राम रवि का भाई है, राम की पत्नी शीला है, दीपा रवि की बहन है, दीपा की मां शांति है, शीला शांति से किस प्रकार संबंधित है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, बहू। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, यदि शब्द S K E P T I C A L में तीसरे, पांचवें और नौवें अक्षरों को अंग्रेजी वर्णमाला श्रृंखला के अनुसार उनके उल्टे अक्षरों में बदल दिया जाए और दूसरे, चौथे और सातवें अक्षरों को उनके दूसरे अगले अक्षरों में बदल दिया जाए तो नवगठित शब्द क्या होगा? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, S M V R G I E A O. यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक सटीक घड़ी दोपहर के दो बजे का समय दिखाती है। जब घड़ी उसी दिन शाम के छह बजे का समय दिखाती है तो घंटे की सुई कितने डिग्री तक घूमेगी? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा एक सौ बीस डिग्री। ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, निम्नलिखित आरेख में आयत पुरुषों को दर्शाता है, त्रिभुज शिक्षित को दर्शाता है, वृत्त शहरी को दर्शाता है और वर्ग सरकारी कर्मचारियों को दर्शाता है। निम्नलिखित में से कौन सा एक ऐसे पुरुष का प्रतिनिधित्व करता है जो शहरी होने के साथ साथ सरकारी कर्मचारी भी है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा छह। ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा आरेख पुरुषों, शिक्षकों, लेखकों के बीच संबंध को सबसे अच्छी तरह दर्शाता है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। आप लोग इसे मिला लीजिए, बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों हल करना है बारह प्लस अड़तालीस भागे दो माइनस बीस प्लस छः गुणे दो बराबर, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा अट्ठाईस। सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा अट्ठाईस। नेक्स्ट है, एक पंक्ति में चेतन ऊपर से अठारहवें और नीचे से पंद्रहवें स्थान पर है, तो उस पंक्ति में उम्मीदवारों की कुल संख्या कितनी है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा बत्तीस। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। एक घनाभ है जिसके आयाम चार गुणे तीन गुणे तीन सेंटीमीटर हैं। आयाम चार गुणे तीन के विपरीत फलक पीले रंग से रंगे गए हैं। अन्य आयाम चार गुणे तीन के विपरीत फलक लाल रंग में रंगे गए हैं। आयाम तीन गुणे तीन के विपरीत फलक हरे रंग में रंगे गए हैं। अब घनाभ को एक सेंटीमीटर भुजा वाले छोटे घनों में काट दिया जाता है। कितने छोटे घनों के केवल दो फलक रंगीन होंगे? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा सोलह। बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। निम्नलिखित प्रश्न में एक शब्द दिया गया है, उसके बाद चार अन्य शब्द दिए गए हैं, जिनमें से एक दिए गए शब्द के अक्षरों का उपयोग करके बनाया जा सकता है, वह शब्द ढूंढें। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा C option, T I T A N S. यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, श्री टैंक ने शहर में एक सम्मेलन में भाग लिया और वापस अपने होटल के लिए कैब ली, किंतु हड़बड़ी में वह अपना ब्रीफ केस टैक्सी में ही छोड़ गए। सौभाग्य से वह पास के सुरक्षा गार्ड की मदद से टैक्सी की लाइसेंस प्लेट के बारे में कुछ विवरण नोट करने में कामयाब रहे।
मिस्टर टैंक को पक्का विश्वास है कि प्लेट एम अक्षर से शुरू होती है। तीन दर्शक सहमत हैं कि प्लेट अठहत्तर अठहत्तर आर पर समाप्त होती है। चार लोग दावा करते हैं कि दूसरा अक्षर या तो ए है या बी है। अन्य चार लोग सोचते हैं कि तीसरा अक्षर एस है। नीचे दिए गए चार लाइसेंस प्लेट नंबर दर्शाते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति क्या सोचता है कि उन्होंने क्या देखा। टैक्सी का लाइसेंस प्लेट नंबर होने की सबसे अधिक संभावना कौन सी है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, एम ए एस अठहत्तर आर, एम ए एस अठहत्तर आर, ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, यहाँ पर दोस्तों कथन और निष्कर्ष दिया गया है। कथन है, यदि सभी खिलाड़ी अपनी पूरी क्षमता से खेलेंगे तो हम मैच जीतेंगे, हमने मैच जीत लिया है। निष्कर्ष है, सभी खिलाड़ियों ने अपनी पूरी क्षमता से खेला, कुछ खिलाड़ी अपनी पूरी क्षमता से नहीं खेले। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, केवल निष्कर्ष एक अनुसरण करता है। ए ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, वह विकल्प चुने जो दिए गए संयोजन की दर्पण छवि से काफी मिलता जुलता हो। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। बी ऑप्शन आप लोग मिला लीजिए, यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। पता लगाएं कि आकृति एक्स में दिए गए टुकड़ों से एक, दो, तीन और चार में से कौन सी आकृति बनाई जा सकती है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा एक, यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। चार विकल्पों में से पता लगाएं कि पारदर्शी सीट को बिंदुदार रेखा पर मोड़ने पर पैटर्न कैसा दिखाई देगा। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा दोस्तों, तीसरा आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा सी ऑप्शन। नेक्स्ट है, एम पी का पुत्र है, क्यू ओ की पोती है, जो पी का पति है, एम का ओ से क्या संबंध है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा पुत्र, यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प नीचे दिए गए शब्दों का सार्थक क्रम होगा? डॉक्टर, बुखार, नुस्खा लिखना, निदान, दवा। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, दो एक चार तीन पाँच, यहाँ पर आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। वह आकृति चुने जो अन्य से भिन्न है।
तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, तीसरा। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक पुस्तक में तीन सौ पृष्ठ हैं और प्रत्येक पृष्ठ में दस शब्दों की बीस पंक्तियां हैं। पुस्तक में कुल कितने शब्द हैं? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा साठ हजार। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, गणित में अरविंद के एक तिहाई अंक अंग्रेजी में उसके अंकों के आधे से तीस अधिक है। यदि उसे दोनों विषयों में मिलाकर दो सौ चालीस अंक मिले तो उसे अंग्रेजी में कितने अंक मिले? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा साठ। तो ठीक है दोस्तों, आज की यह वीडियो अब यहीं पर समाप्त होती है। आप लोग कमेंट करके बताइए एक सौ पचास प्रश्नों में आपका कितना स्कोर सही होता है, आप लोग कमेंट करके जरूर बताइए। तो इस वीडियो को दोस्तों यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।